कोलकाता रेप केस में अरिजीत सिंह ने मांगा न्याय, गाने में छलका दर्द, पूछा ये कब खत्म होगा। कोलकाता में बलात्कार और हत्या की घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। अब अरिजीत सिंह आंदोलन के समर्थन में आ गए हैं और अपने नए बंगाली गीत आर कौबे के साथ न्याय की मांग की है। उन्होंने इस गाने को लॉन्च करते हुए ये भी कहा है कि ये प्रोटेस्ट सॉन्ग नहीं, बल्कि कार्रवाई का आह्वान है। कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में महिला डॉक्टर संग हुई बर्बरता ने देश भर के लोगों को हिला दिया है। रेप मर्डर मामले में पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए देश भर में विरोध प्रदर्शन जारी है। आम जनता हो या सेलेब्स, सभी पीड़ित परिवार के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। अब बॉलीवुड के मशहूर सिंगर अरिजीत सिंह भी कोलकाता मामले पर विरोध जताते नजर आ रहे हैं। उन्होंने हादसे को लेकर एक गाना तैयार किया है, जिसके जरिए वो कोलकाता में चल रहे आंदोलन का हिस्सा बन गए हैं। अरिजीत सिंह ने पीड़ित परिवार के लिए मांगा न्याय। कोलकाता में बलात्कार और हत्या की घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। अब अरिजीत सिंह आंदोलन के समर्थन में आ गए हैं और अपने नए बंगाली गीत आर कौबे के साथ न्याय की मांग की है। उन्होंने इस गाने को लॉन्च करते हुए ये भी कहा है कि ये प्रोटेस्ट सॉन्ग नहीं, बल्कि कार्रवाई का आह्वान है। आर कौबे का मतलब ये है कि ये कब खत्म होगा। इस गाने को अरिजीत ने न सिर्फ अपनी आवाज दी है, बल्कि उन्होंने इसे लिखा और कंपोज भी किया है। अरिजीत ने गाने का वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर किया है। गाने में अरिजीत के अंदर के दर्द को महसूस किया जा सकता है। आर कौबे सॉन्ग तीन मिनट का है, जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। कोलकाता रेप केस में अरिजीत सिंह ने मांगा न्याय, गाने में छलका दर्द, पूछा ये कब खत्म होगा। कोलकाता में बलात्कार और हत्या की घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। अब अरिजीत सिंह आंदोलन के समर्थन में आ गए हैं और अपने नए बंगाली गीत आर कौबे के साथ न्याय की मांग की है। उन्होंने इस गाने को लॉन्च करते हुए ये भी कहा है कि ये प्रोटेस्ट सॉन्ग नहीं, बल्कि कार्रवाई का आह्वान है। कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में महिला डॉक्टर संग हुई बर्बरता ने देश भर के लोगों को हिला दिया है। रेप मर्डर मामले में पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए देश भर में विरोध प्रदर्शन जारी है। आम जनता हो या सेलेब्स, सभी पीड़ित परिवार के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। अब बॉलीवुड के मशहूर सिंगर अरिजीत सिंह भी कोलकाता मामले पर विरोध जताते नजर आ रहे हैं। उन्होंने हादसे को लेकर एक गाना तैयार किया है, जिसके जरिए वो कोलकाता में चल रहे आंदोलन का हिस्सा बन गए हैं। अरिजीत सिंह ने पीड़ित परिवार के लिए मांगा न्याय। कोलकाता में बलात्कार और हत्या की घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। अब अरिजीत सिंह आंदोलन के समर्थन में आ गए हैं और अपने नए बंगाली गीत आर कौबे के साथ न्याय की मांग की है। उन्होंने इस गाने को लॉन्च करते हुए ये भी कहा है कि ये प्रोटेस्ट सॉन्ग नहीं, बल्कि कार्रवाई का आह्वान है।
आर कॉबे का मतलब यह है कि ये कब खत्म होगा। इस गाने को अरिजीत ने न सिर्फ़ अपनी आवाज़ दी है, बल्कि उन्होंने इसे लिखा और कंपोज भी किया है। अरिजीत ने गाने का वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर किया है। गाने में अरिजीत के अंदर के दर्द को महसूस किया जा सकता है। आर कॉबे सॉन्ग तीन मिनट का है, जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा।